Everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank's YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल पर। आपके VLW के सिलेबस में बिल्कुल डायरेक्टली दिया हुआ Sustainable Development Goals SDGs, तो इसीलिए इस पे एक प्रॉपर वीडियो मैंने पहले ही बना रखी है, SDG goals with trick, ठीक है, Sustainable Development Goals और इंडिया इंडेक्स जो 2021 का नीति आयोग ने लाया था, उसमें मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, जिसमें आपको कभी ना भूलने वाली ट्रिक के साथ 17 के 17 SDG goals मैंने याद करवाए हुए हैं। उसका भी लिंक मैं नीचे बिलो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको जाके एक बार ज़रूर देखना। अब यहाँ पे मैं आपको एक बेसिक आइडिया दूंगा, SDG है, है क्या चीज़, कब आया था, कितने SDG goals हैं, कब तक हमने उसको फुलफिल करना है, कितने इसके मेंबर कंट्रीज हैं, किसके कौन-कौन सिग्नेटरी है, ठीक है, तो ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। उसके बाद हम लोग MCQ practice करेंगे। आज हम लोग इस सेशन में अप्रॉक्स 15 MCQs करेंगे, ठीक है, जो बिल्कुल broadly based on based on SDGs। उसमें से कुछ PYQs होंगे और कुछ करंट रिलेटेड होंगे जो आपकी न्यूज़ में आपको देखने को मिलते हैं SDG goals, ठीक है। तो टोटल 17 SDG goals हैं, ठीक है। अब वीडियो के लास्ट में आपने ज़रूर बताना है कि 15 में से आपने कितने क्वेश्चन सही करे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये हमारे सोशल हैंडल्स हैं, आप यहाँ पे ज्वाइन कर लीजिएगा। तो ये टेलीग्राम चैनल है, पीडीएफ के लिए यहाँ आप ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। सभी पूछते हैं सर पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो ये भाई लोग टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। क्लियर। कोई भी डाउट हो आपको, कोई भी क्वेश्चन पूछना हो या फिर कोई पेपर सॉल्व करवाना हो जिसका आप डीप एनालिसिस चाहते हैं, तो आप इस मेल पे उसको भेज दीजिएगा। हम लोग आपको डीप एनालाइज करके यूट्यूब चैनल पर वीडियो डाल देंगे, आप वहां से उसका उत्तर देख सकते हैं। चलो जी, क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले हम लोग आ जाते हैं किस पे, SDGs पे। क्या है भाई SDG, Sustainable Development Goals, क्या है ये चीज़? 17 गोल्स हैं, ओके, इतना तो सबको पता है भाई, 17 गोल्स हैं। और ये 17 गोल्स आपने याद कैसे करने हैं वो ट्रिक मैंने आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब यहाँ पे अगर ट्रिप भी ट्रिक मैं आपको यहाँ बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगी, तो इसलिए वो वीडियो भी देख लीजिएगा, छोटी ही वीडियो, इतनी बड़ी नहीं है, ठीक है। अब है क्या चीज़ SDG? ये है भाई Sustainable Development Goal, जिसको आप लोग शॉर्ट में बोलते हैं वर्ल्ड्स टू do list. क्या? World's to do list for people, okay, for people and the planet.
हमारे planet के लिए और लोगों के लिए ये एक टू do list है जो हमने करनी ही करनी है। हमारी day to day to do list हम लोग बनाते हैं, अपना प्लान बनाते हैं सुबह उठ के, तो ये पूरी दुनिया ने एक प्लान बनाया है हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए, ठीक है। जो हमारा टारगेट है कब हम अचीव करेंगे भाई इसको, that is 2030। Okay, तो हमने इसको लिया कब था, जो जितने भी यूएन मेंबर्स हैं उन सब ने इसको, इसके सेक्रेटरी हैं वो स्टेट्स 2015 में हमने इसको साइन करा था। क्लियर, 2015 से पहले मिनी मिलीनियल्स गोल्स होते थे, ठीक है, मिलीनियल्स गोल्स होते थे। तो उनके बाद हमने अभी SDG गोल्स को अडॉप्ट किया, जिसको हम लोग ग्लोबल गोल्स भी कहते हैं, ठीक है। SDGs को हम लोग याद रखना ग्लोबल गोल्स भी कहते हैं, ग्लोबल गोल्स। क्लियर भाई। अब अडॉप्ट किया कितनी कंट्रीज ने था, ठीक है, अडॉप्टेड बाय 193 कंट्रीज। कितना, 193 कंट्रीज। कब किया था ये मैंने आपको बता दिया 2015 में। तो कितने गोल्स हैं, 17 गोल्स हैं, ये मैंने आपको बता दिया है भाई लोग। इसमें कलेक्टिव प्रोग्रेस देखनी है वर्ल्ड की, जो भी हमारे प्रेसिंग चैलेंजेस होंगे, ठीक है। 17 गोल्स तो हैं ही हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे 169 targets हैं। आपसे कभी-कभी क्वेश्चंस पूछ लिया जाता है, इसलिए ये भी याद रखना। 169 targets हैं प्लस 304, 304 इंडिकेटर्स हैं। क्लियर, 304 इंडिकेटर्स हैं और 169 targets हैं, 17 गोल्स हैं। ये तीन चीजें आपने याद रखनी है। क्लियर, एक आ गया 17 गोल्स, दूसरे आगे 169 targets, तीसरा आ गया 304 इंडिकेटर्स। ये ये तीनों हमने फुलफिल करने हैं भाई 2030। क्लियर भाई, यहां तक कोई डाउट? अब ये तो हो गई एक बात, ठीक है, घबराइए नहीं, इसको आप पीपीटी में मैं आपको ये सारी की सारी डिटेल्स दे दूंगा। क्लियर, अभी फिलहाल आप सब सिर्फ सुनिए और पढ़ते जाइए। इसके तीन कोर एलिमेंट्स होते हैं, ओके, वो तीन कोर एलिमेंट्स कौन कौन से हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। एक है आपका economic growth, okay, economic growth. दूसरा है आज दूसरा आ जाता है आपके पास that is social inclusion, okay, social inclusion. Third one is environmental protection, environmental protection.
ओके, ये तीन आपके कोर एलिमेंट हैं किसके, SDGs के, जो हमने हार्मोनाइज करने हैं। ठीक है, sustainable economic growth, achieving sustainability livelihood, living in harmony with nature and appropriate technology, ये हमारे इंपॉर्टेंट Sustainable Development Goals हैं। टोटल, अ, कितने हैं SDG गोल्स? तो वो हैं भाई कितने, that is 17। ओके, एक रिपोर्ट आती है वो आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, SDG इंडिया इंडेक्स, ठीक है, SDG इंडिया इंडेक्स ये कौन रिलीज करता है, ये आपको पता होना चाहिए भाई। ये रिलीज करता है NITI Aayog. Okay, NITI Aayog. Clear. Last SDG कब, आ, SDG की इंडिया की जो इंडेक्स थी वो कब रिलीज किया गया था? वो नीति आयोग ने, आ, रिलीज किया था 2021 में। तब हमने सिक्स एनिवर्सरी मनाई थी एडॉप्टेशंस ऑफ SDGs की, जो यूएन ने 2015 में मनाया था। क्लियर, आपको ये चीजें याद रखनी है। ठीक, नीति आयोग अपनी रिपोर्ट में क्या रिपोर्ट बनाती है, उसमें यूएन एजेंसीज के साथ मिलके मिनिस्ट्री ऑफ, अ, और काफ़ी जो मिनिस्ट्रीज रिलेटेड हैं उस मिनिस्ट्री के साथ मिलके, स्टेट गवर्नमेंट के साथ मिलके और जो मिनिस्ट्रीज हैं उनके साथ मिलके स्टेट्स को और यूटीज को रैंकिंग देती हैं। ठीक है, वो रैंकिंग होती है aspirant, performer, front runner and achiever. जो अचीवर होते हैं उसके पूरे 100 स्कोर होता है। ठीक है, तो उसको हम लोग अचीवर कहते हैं। फ्रंट रनर के 65 टू 99 स्कोर होता है। क्लियर, परफॉर्म, परफॉर्मर जो होता है उसके 50 टू 64, ओके, एंड एस्पिरेंट जो होता है वो 0 टू 49 में आता है। क्लियर भाई, तो ये थी कुछ बेसिक जानकारी। डीप एनालिसिस के लिए मैंने आपको बता दिया, ट्रिक के साथ आपको 17 के 17 SDG गोल्स में मिल जाएंगे और वहां एक बार वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। चलो अब आते हैं भाई लोग हमारे मेन क्वेश्चंस पे। तो पहला क्वेश्चन देखो, Sustainable Development Goals is a matter of intergenerational sensibility in respect of the use of. इनमें से किसके यूज में सेंसिबिलिटी इंटीग्रेशन मैटर करती है SDGs? Natural resources, material resources, industrial resources या फिर सोशल रिसोर्सेज। यस बताइए। पहला क्वेश्चन अभी हमने बात की भाई सो भाई साहब किसके मैटर में ये बात करेगी, natural resources, material resources, industrial की बात करती है या फिर सोशल की बात करती है?
तो हमारी जो sustainable डेवलपमेंट है वो किसकी प्रोटेक्शन करती है भाई? नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है, natural resources, natural resources protected रहेंगी तो ऑटोमेटिकली मटेरियलिस्टिक चीज़ें भी प्रोटेक्टेड रहेंगी, इंडस्ट्रीज भी हमारी, नेचर प्रोटेक्टेड है तो इंडस्ट्री रिसोर्सेज हमारी ऑटोमेटिकली हमने कंट्रोल में रखा होगा तभी हमारा नेचर भी है। सोशल रिसोर्सेज ऑटोमेटिकली कंट्रोल हो जाएंगी जब हमारा नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर हमारी सेंसिबिलिटी और हमारा रिस्पेक्ट ऑफ यूज, हमारा जब हम लोग अपना, अ, सेंस ऑफ, जो हमारा सेंस है वो नेचर को लेके हम लोग अपना स्ट्रॉन्ग रखेंगे, भाई नेचर को हमने प्रोटेक्ट करना है हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए। तो that is option A is the correct answer for question 1। Clear? चलो जी, next one, saving energy and other resources for the future without sacrificing people's comfort in the present is the definition of which of the following concept. आपसे पूछा गया है एनर्जी को बचाना और बाकी रिसोर्सेस को फ्यूचर के लिए बचाना without sacrificing people's comfort in the present. Present की, अ, जनरेशन, प्रेजेंट के लोगों के कंफर्ट को सेक्रीफाइस किए बिना हम लोग अगर किसी एनर्जी को बचा रहे हैं, कोई भी रिसोर्स बचा रहे हैं, तो इनमें से कौन सी डेफिनेशन सही है? इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट या sustainable डेवलपमेंट या ह्यूमन डेवलपमेंट, बताइए। तो that is sustainable development. Clear? Option C is the correct answer. हम लोग इसी की बात कर रहे हैं, sustainable डेवलपमेंट। क्लियर? चलो, which of the following sustainable development goal will target the water availability, availability for all and its permanent management up to 2030 in India? ठीक है, आपसे सीधा सीधा पूछा गया है कि वाटर अवेलेबिलिटी का जो SDG गोल है वो कौन से नंबर वाला है। तो ये देख लो, डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन आते हैं आपसे 17 गोल से, तो आपको 17 के 17 याद होनी चाहिए। तो वो याद कैसे होंगे, ट्रिक आपको वहां मैंने बता रखी है, तो वो वीडियो एक बार जरूर देख लेना, आपको बिल्कुल याद हो जाएगी। तो ये है भाई SDG 6। Clear? SDG 6। चलो next question is the decade of sustainable energy for all is initiative of. ठीक है, decade of sustainable energy, decade होता है 10 साल, तो वो इनिशिएटिव इनमें से किसका है? यूएन का, इंडिया का, जर्मनी का, वर्ल्ड बैंक का। तो that is United Nations. ठीक है, ये यूनाइटेड नेशन का है। क्लियर भाई? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question fifth, which of the following is a nodal institution for implementation of sustainable development goals in India? Starting में मैंने आपको बता दिया था, planning commission, disinvestment commission, NITI Aayog या फिर फाइनेंस कमीशन। तो करेक्ट आंसर सभी को पता है भाई, that is option C. ठीक है, नीति आयोग, नीति आयोग। क्लियर? चलो Move to next question, what is the important for sustainable development? Sustainable development के लिए इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट क्या है इनमें से? ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी बिल्कुल सही, prevention and control of pollution बिल्कुल सही, डिक्रीजिंग poverty बिल्कुल सही, तीनों चीजें सही हैं, तो all of the, all of these are correct regarding sustainable development goals. Clear? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the following is not the objective of smart city development? इनमें से स्मार्ट सिटी डेवलपमेंट का ऑब्जेक्टिव कौन सा नहीं है? Good governance, clean green city, stabilising quality of life, smart mobility. बिल्कुल भाई गुड गवर्नेंस तो होगा ही स्मार्ट सिटी का ऑब्जेक्टिव, ठीक है। क्लीन ग्रीन सिटी बिल्कुल है ही objective, stabilising quality of life ये नहीं है भाई, स्मार्ट मोबिलिटी ये भी है, ठीक है। क्लियर, ऑप्शन सी हमारे को मिल गया भाई, ये ऑब्जेक्टिव नहीं है, आपसे नहीं पूछा गया था। क्लियर, चलो move to next question. Sustainable agriculture means, sustainable agriculture का क्या मतलब है? Self sufficiency, to be able to export and import under W World Trade Organization norms, to utilize land so that its quality remains intact, okay, to utilize, utilize waste land for. Yes, sustainable agriculture means to utilize land so that quality remains intact. ठीक है, ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे हो जाएगा करेक्ट वन। क्लियर, चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is the sustainable development? Sustainable development है क्या चीज, आपसे ये पूछा गया है directly. A short term economic growth strategy, बिल्कुल नहीं। Meeting the needs of the present without compromising the future generation, अभी हमने देखा था ये चीज, ठीक है, तो यही सही हो गया हमारे पास, नेक्स्ट हमें पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। Ignoring, ignoring environment, environmental concern, नहीं भाई ऐसा तो नहीं कहा था। Exploiting natural resources, natural resources को तो हमने भाई बढ़ावा देना है, ये तो एक्सप्लॉइट करने की बात कर रहा है, तो ये भी गलत, हमारे पास ऑप्शन बी ही है जो सही बैठेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is a primary pillar of sustainable development? Sustainable development का प्राइमरी पिलर इनमें से कौन सा है? Economic growth, social equity, technology advancement, political stability. तो ये है हमारे पास सोशल इक्विटी, ठीक है, social equity. Okay, which UN document defined the concept of sustainable development? Sustainable development किस यूएन के, अ, डॉक्यूमेंट ने, अ, डिफाइन करा हुआ है?
Universal Declaration of Human Rights, Kyoto Protocol, Brundtland Report, Paris Agreement. तो ये था ब्रंटलैंड रिपोर्ट, ठीक है, Brundtland Report, option C is the correct answer. अब Universal Declaration of Human Rights, Kyoto Protocol, Paris Agreement, अगर आपको ये कुछ भी नहीं पता क्या चीज़ें हैं, ये कब आई थी, किसके रिलेटेड हैं, तो आप लोग हमारी इन्वायरमेंट की जो प्लेलिस्ट है वहाँ जाके जाके देख सकते हैं। सारे के सारे जितने भी प्रोटोकॉल्स थे वो सारे के सारे मैंने कवर करवा रखे हुए हैं। रिपोर्ट्स हैं, एग्रीमेंट्स हैं, प्रोटोकॉल, वो सारे उसमें कन्वेंशन हैं, सारी आपको एक वीडियो में मिल जाएंगे। चलो, what is the main focus of environmental sustainability? Environmental sustainability का मेन फोकस क्या है? Maximising resource extraction, reducing carbon emission, enhancing social equality, promoting economic growth. तो environmental sustainability जो है उसका मेन फोकस है कार्बन एमिशन को रिड्यूस करना, ठीक है, option B is the correct answer. Clear? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ भाई। Which renewable energy source is considered, considered sustainable and environmentally friendly? ठीक है, कौन सी रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है जिसको हम लोग sustainable और एनवायरमेंटल फ्रेंडली बोलते हैं? कोल, कोयला को, नेचुरल गैस को, सोलर पावर को, न्यूक्लियर पावर को। तो ये हमारे पास है भाई सोलर पावर, ठीक है, solar power, option C. Clear? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, what is the concept of reduce, reuse, recycle associated with in sustainable development? ठीक है, ये जो कंसेप्ट है रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल किससे एसोसिएट करता है अपने sustainable development में? तो ये reducing poverty, managing water resources, waste management और कंजर्वेशन, इंक्रीजिंग एनर्जी कंजम्पशन, इनमें से किसके साथ ये एसोसिएट करता है? देखो पॉवर्टी को तो रिसाइकल नहीं कर सकते, वाटर रिसोर्सेज को रिड्यूस कर, कम करेंगे, रीयूज करेंगे, रिसाइकल इतना तो नहीं कर सकते भाई। वेस्ट मैनेजमेंट और कंजर्वेशन, बिल्कुल जो हमारा वेस्ट है, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोल रहे हैं भाई, अगर ये पहली चीज तो कम करो, अगर कम नहीं हो रही तो उसको रीयूज करो, दोबारा से यूज करो, दोबारा यूज नहीं कर रहे हो तो उसको रिसाइकल करो, ठीक है, तो that is waste management, option C is the correct answer. Clear? Option C is the correct answer. Clear? चलो जी आ जाओ इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन पे भाई, ठीक है, ये है यहाँ का लास्ट क्वेश्चन। तो इसके बाद आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपके पंद्रह में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। Which international agreement aims to combat climate change and promote sustainable development? ठीक है, कौन सा इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कॉम्बैट करता है क्लाइमेट चेंज को और प्रमोट करता है sustainable development को? Kyoto protocol, Montreal protocol, Geneva convention या फिर रोम स्टैट्यूट। बताइए भाई इनमें से कौन सा सही है? Yes, option A is the correct answer. ठीक है, ये क्लाइमेट चेंज को भी कॉम्बैट करता है और प्रमोट करता है sustainable development को। ये एक इंटरनेशनल प्रोटोकॉल है या फिर इंटरनेशनल आप इसको एग्रीमेंट कन्वेंशन भी बोल सकते हैं। तो ये था भाई हमारा आज का सेशन ऑन SDG goals. ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। तो SDG के बारे में आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। तो जो वीडियो मैंने बोला है आपको वो वीडियो ज़रूर से देख लेना। हाँ, एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आपके लिए कि भाई VLW, ठीक है, VLW का इंग्लिश, ठीक है, इंग्लिश सीरीज भी मैं जल्दी ही लाऊंगा। अब से दिन में दो वीडियोस आएंगे, ठीक है, दो वीडियोस अब से दिन में आया करेंगी। और उसके बाद नेक्स्ट मंथ दिसंबर फर्स्ट, ठीक है, नहीं लास्ट वीक, हाँ दिसंबर फर्स्ट से, ठीक है, दिसंबर फर्स्ट से आपके लिए VLW full mock YouTube पे लाया जाएगा, जो कि आपका कंसिस्ट करेगा 120 क्वेश्चंस। ठीक है, सारे के सारे पोर्शन इसमें कवर रहेंगे। एग्जैक्ट जैसा पेपर आपका आएगा वैसे के वैसे आपके मॉक्स आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ठीक है भाई, तो उम्मीद करता हूं आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। मिलते हैं अगले सेशन में। Till then, God bless you, keep learning, keep sharing.